Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज तीस 3 सितंबर 2022 है और हम आज के Current affairs के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो कि आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। वीडियो को लास्ट तक देखिए। सबसे पहले हम क्विक रिवीजन करते हैं 2 सितंबर का। हाल ही में ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स के अनुसार कौन से भारतीय व्यवसायी दुनिया के तीसरे सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं? गौतम अडानी। हाल ही में भारत और अमेरिका के बीच वज्र प्रहार संयुक्त अभ्यास किस राज्य में आयोजित किया गया है? हिमाचल प्रदेश के अंदर। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले तेज गेंदबाज कौन बन गए हैं? जेम्स एंडरसन। और हाल ही में एशिया प्रशांत क्षेत्र में शीर्ष प्रौद्योगिकी केंद्रों की सूची में बीजिंग के बाद कौन से भारतीय राज्य भारतीय शहर शीर्ष पर रहे? बेंगलुरु, चेन्नई और हैदराबाद। ठीक है। हाल ही में नीति आयोग ने किस राज्य व केंद्रशासित प्रदेश में 500 अटल टिंकरिंग लैब स्थापित करने की घोषणा की है? जम्मू कश्मीर के अंदर। हाल ही में किसे मर्सिडीज बेंज इंडिया का प्रबंध निदेशक और सीईओ नियुक्त किया गया है? संतोष अय्यर। और हाल ही में किस राज्य सरकार ने सीएम उद्योग खिलाड़ी उन्नयन योजना शुरू किया है? उत्तराखंड ने। हाल ही में योजना आयोग के पूर्व सदस्य और ग्रामीण अर्थव्यवस्था के प्रमुख विशेषज्ञों में से एक किस एक व्यक्ति का निधन हो गया? अभिजीत सेन का निधन हो गया है। और अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतरिक्ष में जाने वाली अमेरिकी मूल निवासी महिला कौन होंगी? निकोल मान। और हाल ही में किस राज्य सरकार ने राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेल की शुरुआत किया है? राजस्थान के अंदर। ठीक है, चलिए 3 सितंबर का पहला क्वेश्चन हम देखते हैं, ध्यान से सुनिए और इसको लिखते चलिए, नोट्स बनाते चलिए। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस भाजपा सांसद को राष्ट्रमंडल संसदीय संघ का कोषाध्यक्ष के रूप में चुना गया है? अनुराग शर्मा को दोस्तों हाल ही में जो है राष्ट्रमंडल संसदीय संघ का जो है इसका कोषाध्यक्ष, ठीक है, चुना गया है। ठीक है, चलिए तो आपको बता दें कनाडा में पैंसठवां राष्ट्रमंडल संसदीय संघ सम्मेलन 55 देशों के साथ हुआ। इस दौरान झांसी ललितपुर संसदीय क्षेत्र से सांसद अनुराग शर्मा को संघ का अंतर्राष्ट्रीय कोषाध्यक्ष चुना गया है। आपको बता दें कि राष्ट्र ये जो सीपीए दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे पुराना अंतर्राष्ट्रीय संसद संसदीय संघ है। ठीक है, चलिए इससे भा, इसमें भारत के लिए एक और सीट बढ़ा दी गई, जिससे कुल भारतीय संख्या 4 प्रतिनिधियों तक पहुंच गई है। कुछ इंपॉर्टेंट नियुक्तियां देखेंगे। हाल ही में US heritage wall of fame पर जगह पाने वाले पहले भारतीय सामाजिक मनोवैज्ञानिक कौन बने हैं? रामधर सिंह। किस आईएएस अधिकारी को नेट ग्रिड का सीईओ बनाया गया? पीयूष गोयल को। किसे केंद्र और national bank for finance financing infrastructure development का नया एमडी बनाया गया? राजकिरण राय को।
किसे नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इम्यूनोलॉजी का निदेशक नियुक्त किया गया? देवा सिंह मोहंती को, ठीक है। चलिए फिर हमारा अगला क्वेश्चन है साथियों, हाल ही में भारत के सबसे तेज धावक कौन बन गए हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए बताइए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो अमलान बोरगोहेन दोस्तों ये भारत के सबसे तेज धावक बन गए हैं, ठीक है। चलिए आपको बता दें कि असम के हैं ये, भारत के सबसे तेज़ दौड़ने वाले व्यक्ति बन गए। और यूपी के रायबरेली में हो रही eighty seven A I R athlete championship North East Frontier Railway के 24 वर्षीय अमलान बोरगोहेन ने 100 मीटर दौड़ में गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। इसके साथ ही उन्होंने दोस्तों ten point two five second का समय निकालकर राष्ट्रीय रिकॉर्ड भी तोड़ दिया, ठीक है। तो इससे पहले जो है अमित कुमार मलिक ने जो है 2016 में 10.26 सेकंड के समय के साथ राष्ट्रीय रिकॉर्ड रखा था। और इसके साथ हालांकि एथलेटिक फेडरेशन ऑफ इंडिया को Railway प्रतियोगिता से नवीनतम 100 मीटर रिकॉर्ड पुष्टि करने की आवश्यकता है, ठीक है। स्पोर्ट्स के वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। अंडर 20 कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान कौन बन गई है? Antim Panghal. Very important question. UEFA महिला चैंपियंस लीग में खेलने वाली पहली भारतीय महिला फुटबॉलर कौन बनी? मनीषा कल्याण। किस राज्य सरकार ने दही हांडी को खेल का दर्जा की घोषणा किया है? महाराष्ट्र ने। अंतर्राष्ट्रीय पुरुष hockey tournament Sultan Azlan Shah cup नवंबर 2022 में किस देश में आयोजित किया जाएगा? मलेशिया के अंदर आयोजित किया जाएगा। हाल ही में किस भारतीय राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा धार्मिक स्मारक बनाया जाएगा? के पश्चिम बंगाल के अंदर जो है, ठीक है, दुनिया का सबसे बड़ा धार्मिक स्मारक बनाया जाएगा। कहाँ पर? पश्चिम बंगाल के अंदर। तो विश्व में सबसे बड़ा धार्मिक स्मारक जो है बनने के अलावा पश्चिम बंगाल में वैदिक तारामंडल का मंदिर जो international society of Krishna consciousness के मुख्यालय के रूप में काम करेगा, दुनिया का सबसे बड़ा गुंबद भी होगा ये। हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा जनजातीय क्षेत्रों में हर घर ऊर्जा उत्सव आयोजित किया गया है? महाराष्ट्र के द्वारा, ठीक है। सेमीकंडक्टर नीति शुरू करने वाला भारत का पहला स्टेट कौन सा बना है? गुजरात। किस भारतीय शहर ने वर्ल्ड ट्रेड सेंटर का शिलान्यास किया गया है? रांची के अंदर। गूगल द्वारा यातायात डेटा सार्वजनिक करने वाला भारत का पहला शहर कौन बना? औरंगाबाद। किस केंद्रीय मंत्री द्वारा तिरंगा बाइक रैली आयोजन किया गया? जी किशन रेड्डी के द्वारा। आज का ब्रेकफास्ट Current affairs देखते हैं। किस राज्य सरकार द्वारा हमारा अपना बजट वेब पोर्टल लॉन्च किया गया? झारखंड के द्वारा। किस राज्य ने स्वास्थ्य बीमा योजना मेडिसेव शुरू करने की घोषणा किया है? केरल ने, ठीक है।
किस राज्य सरकार ने स्मार्ट ई बीट शुरुआत किया है? हरियाणा ने। किस राज्य सरकार ने फैमिली डॉक्टर पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया है? आंध्र प्रदेश ने। तो हमारे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे राज्यों की योजनाओं से रिलेटेड। हमारा क्वेश्चन चौथा है, हाल ही में किस व्यक्ति को थाईलैंड में भारत का राजदूत यानी एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? थाईलैंड में भारत का राजदूत नागेश सिंह बने हैं, ठीक है। तो यह थाईलैंड में भारत के राजदूत बनाए गए। विदेश मंत्रालय के ज्वाइंट सेक्रेटरी नागेश सिंह को भारत में, भारत ने थाईलैंड में अपना नया राजदूत नियुक्त कर दिया है, ठीक है। आपको बता दें कि नागेश सिंह भारतीय विदेश सेवा के उन्नीस सौ पंचानवे बैच के ऑफिसर हैं, जिन्होंने अटलांटा में भारत के महावाणिज्य दूत के रूप में भी कार्य किया है। चलिए इंपॉर्टेंट नियुक्तियां देखेंगे। किसने केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के तौर पर शपथ ग्रहण किया है? सुरेंद्र पटेल। कौन भारत के उनचासवें मुख्य न्यायाधीश भारत के बने हैं? उदय उमेश ललित बनाए गए हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है। हाल ही में प्रधानमंत्री कार्यालय में निदेशक किसको नियुक्त किया गया? श्वेता सिंह को। किसको अंतर्राष्ट्रीय शतरंज संघ का नया उपाध्यक्ष बनाया गया है? विश्वनाथन आनंद को। चेस के बहुत प्रसिद्ध मशहूर खिलाड़ी हैं, आपको पता होगा। किस भारतीय क्रिकेटर को उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया? ऋषभ पंत को। हाल ही में देश में छह Railway स्टेशनों पर हवा से पानी बनाने की मशीनें लगेंगी। इस मशीन का नाम क्या है? हवा से पानी बनाने की मशीन। चलिए, मेघदूत इसका नाम है, ठीक है। ये छह Railway स्टेशनों पर हवा से पानी बनेगी, यहाँ पर इसकी मशीन लगाई जाएगी, उसका नाम क्या होगा? मेघदूत। ये फोटो में देखिए, ये है मेघदूत, ठीक है। इस तकनीकी को संयुक्त राष्ट्र की ओर से मान्यता प्राप्त है। आपको बता दें कि यह एक वायुमंडलीय जल जनरेटर है, डिवाइस है जो जल वाष्प को ताज़े और स्वच्छ पेयजल में बदलने के नवीन टेक्नोलॉजी, न्यू टेक्नोलॉजी का यूज करता है। तो यह स्विच ऑन करने कुछ घंटे के भीतर पानी बनाना स्टार्ट कर देता है और एक दिन में एक हज़ार लीटर पानी जो है रेडी कर सकता है। इस टेक्नोलॉजी में 18 से 45 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर और 25 से जो है 100 परसेंट आर्द्रता तक स्थिति काम रहेगी इसमें। तो हवा से पानी उत्पन्न करने की तकनीकी द्वारा अब मध्य Railway के मुंबई डिवीज़न के छः Railway स्टेशनों पर पीने का पानी उपलब्ध कराया जाएगा। इसका नाम है मेघदूत, ठीक है। चलिए, तो ये ध्यान रखिएगा, हवा से पानी बनाने वाली मशीन मेघदूत नाम है। किस सिटी में भारत का पहला केंद्रीकृत एसी टर्मिनल स्टार्ट किया गया? बेंगलुरु में। भारतीय Railway की सबसे लंबी मालगाड़ी कौन बनी? सुपर वासुकी। किस देश ने अपने छह मंडलों के मुख्य स्टेशन पर एक स्टेशन एक उत्पाद अभियान शुरू किया है? दक्षिण मध्य Railway ने। और किस Railway जोन ने बैटरी से चलने वाला डुअल मोड लोकोमोटिव नवदूत का विकास किया है? पश्चिम मध्य Railway ने। किसके द्वारा ऑपरेशन नार्कोस चलाया गया? Railway सुरक्षा बल के द्वारा।
हाल ही में भारत ने जैव विविधता संरक्षण पर किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? एमओयू पर जो हस्ताक्षर किया है, नेपाल के साथ किया है, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है? दोनों देशों के बीच जो है गलियारा और इंटरलिंकिंग क्षेत्रों की बहाली और ज्ञान और सर्वोत्तम प्रथाओं को साझा करना भी है, ठीक है। और वन जैव विविधता संरक्षण, जलवायु परिवर्तन के क्षेत्र में सहयोग को मजबूत करना है, ठीक है। तो भारत और जो है नेपाल ने ऐसा जैव विविधता संरक्षण पर समझौता ज्ञापन किया है। हाल ही में भारत और किस देश ने हाइड्रोजन टास्क फोर्स और वन लैंडस्केप बहाली पर संयुक्त घोषणा पर हस्ताक्षर किया है? जर्मनी। भारत ने किस देश को उपहार स्वरूप पहला डोर्नियर विमान दिया? श्रीलंका। SBI ने किस देश में भारतीय वीजा केंद्र चलाने की घोषणा की है? बांग्लादेश। किस देश में भारत के नए राजदूत नियुक्त किए गए? बांग्लादेश के अंदर, ठीक है। हाल ही में किसे लिखित पुस्तक Indian banking in retrospect 75 years of independence का विमोचन किया गया है? आशुतोष राराविकार के द्वारा, ठीक है। तो आरबीआई के आर्थिक और नीति अनुसंधान विभाग के निदेशक डॉक्टर आशुतोष ने Indian banking in retrospect 75 years of independence नामक एक नई पुस्तक लिखी है। ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने किसके द्वारा लिखित लॉकडाउन लिरिक्स नामक पुस्तक का विमोचन किया गया है? संयुक्ता दास। किसके द्वारा लिखित getting the bread the Gen Z way to express नामक एक नई किताब का विमोचन किया गया है? प्रार्थना बत्रा। किस केंद्रीय मंत्री द्वारा स्वाधीनता संग्राम न सुरवीरो किताब का विमोचन किया गया? मीनाक्षी लेखी। उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी ने किसके द्वारा लिखित बियॉन्ड द मिस्टी वेल पुस्तक का विमोचन किया? आराधना जौहरी। हाल ही में रिलायंस इंडस्ट्रीज द्वारा किस राज्य में भारत का पहला और दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट बनाएगी? तो ये गुजरात के अंदर रिलायंस इंडस्ट्रीज जो है दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट बनाएगी, ठीक है। तो हजीरा में जो है ये बनेगा, ठीक है। इसकी जो कैपेसिटी होगी वो होगी बीस हज़ार एम पी टी ए, ठीक है। चलिए, मोदी जी ने किस शहर में भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय बुलियन एक्सचेंज लॉन्च किया है? आई आई बी एक्स गांधीनगर में। प्री प्राइमरी स्तर पर एन ई पी लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना? उत्तराखंड, यानी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी। किस शहर में भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड मानव कॉर्निया बनाया गया? हैदराबाद के अंदर। हर घर जल प्रमाणन प्राप्त करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना? गोवा। किस शहर में भारत का पहला ब्रेन हेल्थ क्लिनिक शुरू किया गया? बेंगलुरु के अंदर।
हाल ही में नासा ने किस पर जाने के लिए आर्टेमिस मिशन लॉन्च किया है? चंद्रमा पर जाने के लिए आर्टेमिस, ठीक है, ये मिशन लॉन्च किया है। तो आपको बता दें कि नासा का मून रॉकेट 29 अगस्त को अपने सफ़र पर रवाना होने के लिए तैयार था। 322 फुट का अंतरिक्ष प्रक्षेपण प्रणाली रॉकेट नासा द्वारा बनाया गया अब तक का सबसे शक्तिशाली रॉकेट है। यह नासा के अपोलो अभियान के लगभग आधी सदी बाद चंद्रमा की कक्षा में एक खाली क्रू कैप्सूल को भेजने के लिए तैयार है। किस राज्य के खंडवा में दुनिया का सबसे बड़ा तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र जो है बनाया गया है? ठीक है, और सबसे ऊर्जा संयंत्र कहाँ बनाया गया? मध्य प्रदेश के अंदर। इसरो द्वारा लॉन्च किए जाने वाला 75 ग्रामीण स्कूलों से 750 लड़कियों द्वारा विकसित उपग्रह का नाम है आज़ादी सेट। किस देश ने चंद्रमा के लिए अपना पहला अंतरिक्ष यान दानुरी लॉन्च किया? दक्षिण कोरिया। किसके द्वारा अंतरिक्ष आधारित संपत्तियों के लिए स्काईलाइट अभ्यास आयोजित किया गया? इंडियन आर्मी के द्वारा। हाल ही में विश्व नारियल दिवस कब मनाया जाता है? 2 सितंबर को प्रतिवर्ष विश्व नारियल दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड कोकोनट डे, ठीक है। विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? 10 जनवरी को। <clears throat> सुशासन दिवस 25 दिसंबर को प्रतिवर्ष मनाया जाता है, ठीक है। और वैश्विक परिवार दिवस 1 जनवरी, राष्ट्रीय युवा दिवस 12 जनवरी, भारतीय सेना दिवस 15 जनवरी, राष्ट्रीय बालिका दिवस 24 जनवरी को मनाया जाता है। भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? सरोजिनी नायडू। माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी? संतोष यादव। ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई? राजा राम मोहन राय। स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? मूल शंकर। वेदों के लौटों का नारा किसने दिया? दयानंद सरस्वती ने। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? स्वामी विवेकानंद ने। आज का सवाल है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सीएम उद्योग खिलाड़ी उन्नयन योजना शुरू किया है? फटाफट से कमेंट सेक्शन में बताइए आप लोग, ठीक है। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।